Hello everyone, welcome back to Zara food and blog. Friends, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। आज मैं फिर लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही टेस्टी सा और खूबसूरत सा दिखने वाला snacks, जो कि बहुत ही कम सामान में और बहुत टेस्टी सा बन के तैयार हो जाता है। इसको बनाने में बहुत कम टाइम लगता है, लेकिन इसका जो टेस्ट होता है ना, बहुत ही बेहतरीन होता है। ये इतनी क्रिस्पी बनते हैं, आप इसकी आवाज़ सुन के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो बस इसको हमें बनाने के लिए चाहिए दो कप मैदा या फिर दो कप गेहूं का आटा, या फिर आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। हाफ टी स्पून डाल दिया है इसमें नमक और हाफ टी स्पून अजवाइन को हाथों से मसल के डाल दिया है। थ्री टेबल स्पून इसमें डाल दिया है मेल्टेड घी, या फिर आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें घी और आटे को अच्छे तरीके से हाथों से मल लेना है। इतना मलना है कि दोनों आपस में मिल जाए। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए एक अच्छा सा डो लगा लेंगे। बस वैसे ही जैसे कि ना बहुत सॉफ्ट हो और ना बहुत ज़्यादा हार्ड हो, जैसा आप पूरी के लिए लगाते हैं बस उसी तरह का आटा आपको इसका गूंद के तैयार कर लेना है। आटा हमारा गूंद गया है, इसको हम कर देते हैं अब साइड में और ले लेते हैं हम अपने जो सभी के फेवरेट होते हैं आलू। बच्चों को तो बहुत ही पसंद होते हैं। तो इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक, one teaspoon red chilli powder, half teaspoon भुनी हुई धनिया का पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर, वन टीस्पून डाल दिया है चाट मसाला और डाल दिया कटी हुई हरी धनिया। आप इसमें मसाले अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कोई भी इसमें ऐसी पाबंदी नहीं है कि आप यही चीज़ डालें। आप इसमें जो भी मसाले आपको पसंद हो या मिर्चें कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, हरी मिर्च डालना चाहते हैं, प्याज डालना चाहते हैं, आराम से डाल सकते हैं। इधर हमारा आटा भी सेट हो गया है इतनी देर में। इसको हम एक बार फिर से अच्छे तरीके से मसल के सेट कर लेते हैं और इसकी बनाते हैं हम लोइयाँ। थोड़ी बड़ी लोई बनेगी, जो हम रोटी के लिए बनाते हैं ना, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई हम बनाएंगे। तो अभी मैंने दो लोइयाँ इसकी बना के तैयार करनी है। दोनों लोइयों को हम बना के एक साथ रख देंगे। अब थोड़ा सा सूखा आटा लेंगे और इसको हम अच्छे तरीके से बेल लेंगे और बड़ी सी एक चपाती रोटी की तरह बना लेंगे। जितनी बड़ी हम चपाती रोटी बनाते हैं ना, उससे बड़ा इसको हमें साइज में बेलना है। थोड़ा सा हम बड़ा ही इसको साइज में बेलेंगे। अक्सर क्या होता है ना, जो मैदा होता है वो बेलने के बाद थोड़ा कम भी हो जाता है। तो हम दोनों रोटियों को बेल के एक साथ रख लेंगे। उसके बाद फिर हम इसकी स्टफिंग इसके ऊपर लगाएंगे।
देखिए ये भी तैयार हो गई है। अब जो हमने अपनी स्टफिंग बना के रखी थी आलू की, आलू के मसाले वाली, वो हम इसके ऊपर अच्छे तरीके से एक बराबर से लगा देंगे। स्पैचुला से बराबर कर दीजिए, कहीं कम या ज़्यादा होगी तो बराबर हो जाएगी। इवनली इसको स्प्रेड कर देना है। अब जो दूसरी रोटी हमने बना के रखी हुई है ना, वो हम इसके ऊपर रख देंगे। ये देखिए थोड़ी छोटी हो जाती है ये, तो आप इसको खींच के बराबर करके सेट कर दीजिए। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि छोटी हो गई है, वो हो जाती है। आप उसको बराबर कर दीजिए। वैसे भी किनारे हमको इसके काट के निकाल देने हैं। अब हल्का सा इसके ऊपर हम बेलन चला देंगे, जिससे कि ये सेट हो जाए, आपस में मिल जाए अच्छे तरीके से। अब हम नाइफ की हेल्प से इसे किनारे जो है वो काट देंगे, क्योंकि हमें इसे स्क्वायर में काटना है तो स्क्वायर में काटने के लिए हमें इसे किनारे जो है ना वो कट कर देने होंगे। लेकिन इनको हमें फेंकना नहीं है, हम इसे भी बाद में कट करके फ्राई कर लेंगे। साइड इसके निकाल के एक तरफ रख लेते हैं। और अब इसमें हम बराबर की इस तरह से कटिंग करते हैं, इसे लाइन खींचते हैं पहले एक बार में सीधी। हम इसका स्क्वायर बनाना है। आपको जितने भी बड़े फ्लावर्स बनाने हो आप उसको इतने बड़े स्क्वायर में कट कर सकते हैं। सभी स्क्वायर बराबर के हम काट लेंगे। आप अपनी मनपसंद साइज में इसको काट सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं कि छोटे या बड़े किस तरह से हों। अब एक पीस हम उठाएंगे, ये देखिए इसके किनारों को इस तरह ऊपर की तरफ हम मोड़ देंगे। अब दो किनारे बचे हुए हैं उन्हें नीचे की तरफ मोड़ देंगे। बहुत इजी है लेकिन बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनकर तैयार हो जाता है। फिर से एक बार देख लीजिए, एक किनारा ये और एक ये, दोनों को पकड़ा, ऊपर की तरफ इस तरह फोल्ड कर दिया। अब जो दूसरे बच्चे हैं उन दोनों को नीचे की तरफ फोल्ड करना है। बस हमें इसमें इतना ही करना है, लेकिन अच्छे तरीके से आप इसको प्रेस कर दीजिएगा वरना ये तलते वक्त खुल जाएंगे। प्रेस करना बहुत ज़रूरी है, आप कायदे से इसको दबा दीजिएगा वरना फिर ये तेल में जाने के बाद खुल जाएंगे। इस बात का आपको ख्याल रखना है। ये देखिए मैंने सभी बना के एक साथ तैयार कर लिए हैं। अब बस इनको तेल में हमें फ्राई करना है। तेल गर्म होने के लिए रख दीजिए और जब तेल अच्छा सा गर्म हो जाए तब उसमें आप इसको डालिए। लो फ्लेम नहीं रखनी है, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और गर्म तेल में आप इसको फ्राई कर लीजिए। जब तक ये गोल्डन ना हो जाए, क्रिस्पी ना हो जाए, तब तक आपको इसको फ्राई करना है। ये छोटे-छोटे से ही बहुत जल्दी ही फ्राई हो जाते हैं, अच्छा सा कलर आ जाता है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार होते हैं।
सेकंड बैच भी हम इस तरह फ्राई कर लेंगे। बस अब इसमें कुछ भी नहीं करना है, ये बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। आप इसको एंजॉय करिए अपनी मनपसंद चटनी के साथ, अपनी मनपसंद सॉस के साथ, जिस तरह भी आपको पसंद हो या फिर आपके बच्चों को पसंद हो। बच्चों को तो इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं जिसमें थोड़ा सा डिज़ाइन वगैरह बन जाता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।